ताज अवो महप्राशा बात में बगनिया साची प्रभन्दूमी चैनल ला सब्स्क्राइब करा वो बेल आइकोन वर क्लिक करा सब प्रसंद मी सांगो इच्छे तो मी कलेक्टर आफिस मदे होतो देवा मला प्रांतो साइब अचापोन आलो आंचे मिद्रा अनित्यानी सांगी था कि पुलीस होले है मनता है यह तो इस मदे पसाइचा नहीं पर इसकी हराजी के लिए कई महिने लग जाते है वो प्रोसेस कंप्रीक करने के लिए दूसरों उसमें लगते होगे इसके बाद अगर कोई ठूसरी बैंक या दूसरी कोई बत संस्था अगर कोई बेमानी करने का सोचे तो उसे यह याद रहना परेगा कि या शेराती या जिनाती जन्तानी जशा काम केलो है तो एक काम अपले अला करने अच्छी आवशक्ता पढ़ना रहे अगर एक कहामत है अगर घेसी भी उम्मिये से नहीं निकला आता ये लडाई अकेले अगर आप लड़ेंगे अकेले अगर मैं आपका साथ दोंगा तो शायद हम हार जाएंगे इस लडाई को हम सब को साथ में मिलकर लड़ना है और जो मैं सब को साथ में मिलकर लड़ना कह रहा हूँ बैंक कॉप्रेटिव सोसाइटीज इसके अंदर में आती है ये हमारे हमारे शेहर का हमारे जिरे का सौभग गया है इस देश के जो बैंक के मंत्री है वो हमारे शेहर से आते है ये महराशाच सहथार मंत्री आहे जे सहतार मंत्री आहे जैंचा कड़े ते डिपार्क्मेंट आहे ते कुपले या शहराचे आहे पालक मंत्री तुम्चे पालक नहीं आहे पालक मंत्री जे हां अस तो निया लेक जालो करना सांग तो इंत्याज जी जोरा मंत्री आफिस को धर्ना देंगे और इसके बाद भी अगर ये समझ में आया कि ये सब हमारे साथ खेलने का खेल खेल रहे है तो आखरी हला जो रहेगा वो मानकापे के खर के उपर जाके हला कि रहेगा कोई बड़ी बात नहीं है जब तक पैसा मिलेगा नहीं उसके आली शान सोफे में और उसके आली शान बेडरूम के अंदर मेरी आई को सुनाओंगा यह करना पड़ेगा तो मैं आप लोगों से सब इतने अनुरोग करना चाहता हूँ को सकता है कि पुलीस वाले पूरी कोशिश कर रहे होगे लेकिन हम भी उन्हें समय दे रहे हैं अगर पुलीस कमिश्टर अगर चाहे राधी टीम एकनॉमिक ओफेंसेज विंग की यो डव्यू की लगाएगा क्राइम ब्रांच के टीम इसके पीछे लगा दे यहां के सिर्कों की पुलीस पहले से ही इसके ओपर काम कर रही है इनको जब तक लाएंगे नहीं जब तक ये पता चलेगा नहीं कि कितने सा करोड रुप्य की प्रापरटी इन्होंने जमा किये है 68 वो प्रकरिया को जल्द से चल्द करके जल्द से, जल्द के असकी आख्षन करे जो करना है करे लेकिन हम एक टाइम मांगे इस टाइम के अंदर तक लोगों को पैसा मिलना चाहिए यही हमारा लक्ष दहने वाला